हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप दोंको बता रहे हूं प्रेसर कुकर में मौमुस कैसे बना बहुत आज बहुत ही बहुत ही लिए प्रेसर के स्ट्र पॉद्ज चिक नहीं हैं और अज массोर की स्ट जाथ पत्ता कोपी को मैंने ग्रेंड कर लिया एक बड़ा पत्ता कोपी लिया था और दो गाजर लिया इसको मैंने ग्रेंड कर लिये हैं आप चाहे तो इसे पत्ति पत्ति काट भी सकते हैं और डोबराने के लिए मैंने लिया है आटा मैदा लिया है यह मैदा मेजरमेंट की हुई ह इसको अच्छे से मिलाते हैं, इसमें नमक डालेंगे, एक छोड़ी चमच नमक डालेंगे, और नमक को फिर अच्छे तरीके से मिलाएंगे, और फिर इसमें पानी डालते जाएंगे, इसको मिलाते जाएंगे, दो बिल्कुल हाड होने चाहिए, सौप नहीं होने चाहिए, इस कि निसको अपने अंदाज विठाई देखो अवड़ बना लिया ये हार्ड होनी चाहिए उपने होना चाहिए हार्ड वीदिव श्याद्री में सौट अर्पिंग करने के लिए हैं और जली हैं चलिए इसको अफ्राइर करते हैं मैंने और इपटाउ ही छाई इसको गर्म होने देंगे और फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखे इसमें दो लाल मिच्ट डालेंगे फूरन के लिए इसको अच्छे से लाल होने दे चलाते रहे नहीं तो एक साइट से जल जाएगी आप इसे बारिक प्यास डालेंगे और इसको अच्छे मार लालेंगे चलाते रहेंगे नहींतों एक साइड से गोलेंड हो जाएगी एक साइड से जल जाएगी इसको इस्तर हीलाते रहें चलाते रहें आभ य aprie पत्ता कोई मैने सब दालें position क्याय को डालेंगे 7 युचिर मेने डाल दिया लाइगे याद ज्यादा पकादेए तो पनी चोड़ती है तो ज्यादा पकाँप chỉ पर्फइंक करने प्रावलम हो गी अब श्कुक्त स्वेस्न ज्यादा ने दो ही ससाँ लिए क्रणूर करो इसलिए मैंने एक बड़ पता को भी लिया था उसमें बस दो siis गाजर दी हैं गाजर को आप चाहां तो पतली-पतली काट भी सकते मैं तो गेंड कर लिया है आप दोनों को अच्छे तरह से मिलाएंगे मिलाते रहें इसको जाता नहीं पकाई और ढखेंगे भी नहीं नहीं तो ढखेंगे तो यह पानी छोड़ देगी बस मिलाते जाएंगे इसको दो से चाय मेर तक लेगा इसमें बस नमक डालेंगे नमक ध्यान रहें आप मैदा में भी नमक डाले हैं और इसमें मिक्सर में भी नमक डाल रहें तो नमक बस ध्यान से ही डालेंगे कि मिना देंगे अच्छी तरीक है नमग डाने से थोड़ा पानी चोड़ता है इसको में एक निन्ट कि से जला लेंगे मतलब कि पानी को जला लेंगे अब अब इसमें हम हल्दी डालेंगे एक छोटी चमच हल्दी डाफे बस नाम मत कि solamente कलर आए बस ज्यादा नहीं पपाएंगे इसको यह देखो टैयार हुए बिल्कुल अब मैने यहां पिलिया है आंता मैदा यह दो को मिक्चर बहुत अच्छे से बनी है तैयार हो गई ही है बिल्कुल ये लिया है मैने शुखा मैदा डास्टिंग करने के लिए ये पानी मुमस को सील करने के लिए लोगु Εंस को हम टॉल करेंगे एक वरांटा को फीर से अच्छी तरह से मिला लेते हैं ताकि ये सॉफ्ट हो गई है ना देख लेते हैं बिल्कुल सौफ्ट हो गई है अब इसके हम छोटी छोटी बनाएंगे बिल्कुल जो पानी पुरी का जो लोई होता है उसे थोड़ी सी बड़ी लेंगे जादा नहीं देखो मुझे लग रही है बड़ी है थोड़ी सी तुम आने थोड़ा सा निकाल दि कि इसका से जादा बड़ा नहीं देंगे बस पूरी के साइज में देंगे और डिस्टिंग एक ही बार करेंगे क्योंकि दो बड़ा करने से बहुत ज्यादा हो जाता है वह जो के अच्छा नहीं लगता है और यह बिल्कुल मतले की जो से फई यह बिल्कुल पतला होना जाए लिए हैस एक चमस टालेंगे इसका मिक्सटर जाला है जादा दने से टेस्ट आ ज्यादा अच्छा आता है मैं एक चमसी डाला है उसका सेफ देखके पूरी के साइज देखके अब इसमें हम इसको इस तरह मोर लेते हैं आब तो इसमें हम साइड साइड पानी लगाएंगे पानी जाते नहीं देंगे बस थलकी हलकी पानी देंगे ताकि ये दोनों साइड से सर्च जाएं और देखो फिर मैंने किस तरह से इसको सील किया है आइदे चो में हिसे तरीके से घुमाया है एक साइड से फिर उसे तरीके से बार-बार करते जाए जो साइड करकर के मूरते जाए मैं ओड़ समय है कि ब्रसी यह लास्ट वाल लिए इसको भी इस तरह मूर देंगे सारे को मूर दिया है विलकुल गौल ब्रा नई है अब सारे को मिला के एक वाऔ गोल कर देंगे इस तरह देखो बिलकूल टेड़ा कर दिया है यह देखो बन गई डेको बन गई है पर फिर इसको रख देंगे एक बार फिर से मैंने आप लोगो बता है ताकि ये वीडियो बैक करके ना देखना पड़े इसलिए मैंने ये प्रोसेस को दुबाय रिपीट किया है इसमें वैसे ही एक चमस लेंगे मिक्स्चर इसका इसमें वैसे ही पाई डालके सेफ करेंगे इसको अगर मिक्सर जाया देंगे तो टेस्ट अच्छा है अगर मिक्सर कम देंगे तो अतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा आप अधिक भी दे सकते हैं इस तरह इसको यूज सेफ करके मूलेंगे इसमें कुछ नहीं है बस देखन मैं लगता है कि कितने अच्छे से किया आप करोगे तो आपको भी एजी लगेगा एक वारी रसी पर ट्राय करके देखना बहुत अच्छा लगी से इसको घूमाएंगे और यदि सामने में आपको मैदा ज्यादा लगे तो उसको निकाल दे नहीं तो फिर मैदा मैदा टेस्ट कर दिया है और ले सकते नहीं तो आप फॉर्चुन यूज़ कर सकते हैं मैंने लिया है अब इसमें एक एक करके सारे ममुज को डालेंगे साही लगा दिये इसको इस तरह से इसको अरज्ज़स्ट करेंगे यदि आपके पस इटली का बत नहीं है तो आप नॉर्मल प्लेट में भी डाव बना सकते हैं इसको प्लेट में फॉर्चुन लगा देंगे इसको इस तरह से अलगलग रखेंगे, सठाक भीलकल नहीं रखना है। यदी सठाक रखेंगे तो यह फिर स्ऽीपक जाएगी बाद में एक साथ में 20 बारा बनती है यह चुछो देखالم wijने सारे में रख दिया है इस ब आप इसकसे।्ध करने के लिए रखेंगे promos लिए ma nie port प्रे expressed diariat प्रेशर कुकर में मैंने आधा क्लास पाई डाल दिया है ज्यादा पाई नहीं देंगे बस आधा क्लास यानि तो एक क्लास अब इसमें जिसमें मैंने रखा है मुझ उसको इसमें डाल देंगे प्रेशर कुकर में देखो प्रेशर कुकर में डाल लिया है अब इसका इसको बंद कर देते हैं बंद कर दिया है और इसको गैस पर चड़ाते है गैस पर चड़ा है कि इसको बस जाता है नहीं मैं आराम से आप सिटीं स्काइब करें हाओ राव सब्सक्राइब पर इस चाइब हो गया है यह अराम से अपने हाओ खुछ ओप छुछ सिंध्च हैं होगया है मैंने कासी लगा भी द्समेट कॉछम बहुत अच्छे से पक गई है यह वाव देखो कितनी अच्छे स्टीम हो गई है यह साइज भी काफी बड़ा हो गया है अब इसको निकालते हैं बहुत गर्म है इसको किसी चीज की सहयता से निकालेंगे बहुत गर्म है यह देखिये बिल्कुल मुमस तयार हो गई कुछी सीटीम ही इसको कितना अच्छी ही पकी हो गई है बहुत अच्छी लग रही है देखने में ये में बहुत एसको उपना करना ईक इसको अब ऐसको आरे बाऊ अब शक्राइब लगाया इट लेव Pear में ठ्राइक करना खिए आप बनाए तो कैसा बना ओफ आप कर दो कर दो